नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
इक्यानवे इंटरनेशनल एमी अवार्ड्स की घोषणा हो चुकी है। प्रोड्यूसर डायरेक्टर एकता कपूर को डायरेक्टरेट अवार्ड मिला है। यह पहला मौका है जब किसी भारतीय को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। कॉमेडियन वीर दास ने कॉमेडी के लिए इंटरनेशनल एमी अवार्ड जीता। वहीं शेफाली शाह को सीरीज दिल्ली क्राइम टू के लिए बेस्ट एक्ट्रेस की कैटेगरी में नॉमिनेशन मिला था, लेकिन वे अवार्ड जीत नहीं पाई। उनकी जगह ये अवार्ड एक्ट्रेस कार्ला सूजा को मैक्सिकन सीरीज ला काइडा के लिए मिला है। इंटरनेशनल एमी अवार्ड्स 2023 न्यूयॉर्क में हुआ, जिसमें 14 कैटेगरी में 20 देशों के कुल 56 लोगों को नॉमिनेशन मिला था। इस अवार्ड को टेलीविजन का ऑस्कर अवार्ड कहा जाता है। एकता कपूर को डायरेक्टेड अवार्ड से सम्मानित किया गया है। उन्हें इंडियन टेलीविजन इंडस्ट्री में उनके कंट्रीब्यूशन और को फाउंडर के तौर पर Balaji telefilms production house setup करने के लिए अवार्ड से नवाजा गया है। इस जीत की खुशी शेयर करते हुए उन्होंने अपने इंस्टाग्राम हैंडल पर अवार्ड का एक वीडियो पोस्ट किया है। इस पोस्ट के साथ उन्होंने कैप्शन में लिखा, इंडिया में आपका एमी अवार्ड घर ला रही हूँ। इस जीत के बारे में उन्होंने कहा, मैं प्रतिष्ठित एमी डायरेक्टेड अवार्ड हासिल करके बहुत खुश हूँ। इस तरह ग्लोबल स्केल पर सम्मानित होना मेरे लिए बहुत खुशी की बात है। मैं हमेशा कहानियां सुनाना चाहती हूँ क्योंकि वे मुझे सुनने, देखने और रिप्रेजेंट करने का मौका देती है। मैं दर्शकों के प्यार के लिए आभारी हूँ जिन्होंने मेरे लिए दरवाजे खोले, जिससे मुझे टेलीविजन से फिल्मों और ओटीटी की दुनिया में जाने का मौका मिला। इस सम्मान ने मुझे थोड़ा जिम्मेदारी का एहसास कराया। मुझे लगता है कि यह आवाज़ जो मुझे दी गई है, मुझे इसका इस्तेमाल दूसरों की भलाई और उन लोगों की कहानियां सुनने के लिए करना चाहिए जिनकी बात नहीं सुनी जा रही है।
बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।